हमारे यूट्यूब चैनल Shivam Tutorial में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको Government Polytechnic College Bhagalpur का College Review देने जा रहा हूं। दोस्तों, हमारे जितने भी न्यू स्टूडेंट पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेने वाले हैं उनके लिए ये वीडियो काफ़ी यूजफुल होने वाली है। तो दोस्तों, अगर चैनल पे नए हैं और चाहते हैं कि पॉलिटेक्निक एडमिशन से रिलेटेड आपके सभी जो इन्फॉर्मेशन है वो मिलते रहे तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दें कि ये जो रिव्यू है हमारे यूट्यूब चैनल Shivam Tutorial के थ्रू कराया जा रहा है, जिसे आप लोग विजिट कर सकते हैं www.youtube.com/shivamtutorial पे। दोस्तों, उसके बाद आपको हम इसके एफिलिएशन से बात करें तो इसकी जो एफिलिएशन है वो state board of technical education Bihar से मिला हुआ है और जो इसका जो रन हो रहा है यानी कुछ जो इसके काम है वो department of science and technology Bihar से हो रहा है। दोस्तों, अब हम इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना वो 1955 के ईस्वी में हुआ था और उस दिन से कॉलेज अभी लगातार अच्छी परफॉर्मेंस दे रही है और लगातार चल रही है। दोस्तों, उसके बाद हम इसके एड्रेस की बात करें तो इस कॉलेज का जो एड्रेस है वो बरारी भागलपुर बिहार का है, यानी भागलपुर डिस्ट्रिक्ट के बरारी में स्थित है। और जो इसकी पिन कोड है वो आप देख सकते हैं इक्यासी बीस जीरो तीन है। इसी लोकेशन में एक कॉलेज है वो स्थित है। दोस्तों, उसके बाद हम Campus की बात करें तो कॉलेज का Campus है वो, वो टोटल 50 एकर्स में फैला हुआ है। दोस्तों, मैंने तो कोई मेजर मेजर नहीं किया है, ये ऑफिशियली जो डाटा आपको दिखाया गया है उसी के अनुसार मैं आपको ये सारी जानकारी दे रहा हूँ। दोस्तों, उसके बाद इसकी जो स्थापना के समय जो नाम था वो आपको बता दें कि 1955 में जब बना था तो इसको नाम दिया गया था भागलपुर स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग, जिसे बाद में Bhagalpur Polytechnic College नाम दिया गया। दोस्तों, इसकी हम वेबसाइट की बात करें तो इसकी वेबसाइट है G P B G P dot O R G. आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन लेना हो, जब कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा तब आप इसी वेबसाइट को विजिट करोगे तो आपको बहुत सारी जो नोटिस है वो आपको मिलेंगे। दोस्तों, उसके बाद आपको बता दें Campus किस तरह का दिखता है तो आप बिल्डिंग देख सकते हो, इस तरह का Campus का बिल्डिंग है और ग्राउंड आपको इस तरह का दिखेगा। तो दोस्तों, I think college का जो बिल्डिंग है वो फ़िलहाल ठीक ठाक है, यानी एडमिशन लेने लायक है। Campus आपको पसंद आने वाला है। दोस्तों, टॉप का जो कॉलेज है उसमें एक कॉलेज इसका भी नाम है और ये आपको इस तरह का बिल्डिंग आपको कॉलेज में देखने को मिलेगा। दोस्तों, हम इसकी वर्कशॉप की बात करें तो वर्कशॉप आपको देख सकते हो इस तरह का वर्कशॉप होता है जहाँ पे आपको मशीनरी की बहुत सारी चीज़ें आपको सिखाई जाती है। तो आप देख सकते हो इस तरह का यहाँ का वर्कशॉप है। दोस्तों, उसके बाद हम Branch और इंटेक कैपेसिटी की बात करें तो आपको बता दें कि इस कॉलेज में टोटल जो Branch है वो टोटल पाँच Branch है, जिसमें आपको इलेक्ट्रॉनिक्स है और देख सकते हो इलेक्ट्रॉनिक्स के बाद सिविल है, उसके बाद एग्रीकल्चर है, उसके बाद टेक्सटाइल है और उसके बाद में आपको सी एस ई Branch मिलेगा। दोस्तों, इसमें टोटल बता दें इलेक्ट्रॉनिक्स की टोटल सिक्सटी सीट है और उसके बाद सिविल की सिक्सटी सीट है और एग्रीकल्चर की टोटल तीस सीट है, टेक्सटाइल की तो टोटल तीस सीट है और जो सी एस सी है उसे टोटल जो सीट है वो सिक्सटी है। दोस्तों ये डायरेक्ट एडमिशन जो टेंथ पास होते हैं उनके लिए है और जो सेकेंड ईयर में एडमिशन लेते हैं उनके लिए लगभग पंद्रह सीट अलग से रिजर्व रखा जाता है कॉलेज में। तो दोस्तों ये टोटल इनकी इंटेक कैपेसिटी हो गई। दोस्तों उसके बाद हम जो कॉलेज में अवेलेबल फैसिलिटी है उसके बारे में बात करें तो कॉलेज में टोटल फैसिलिटी जो अवेलेबल है उसमें सबसे पहले कंप्यूटर सेंटर है, उसके बाद लाइब्रेरी की व्यवस्था कॉलेज में दी गई है, स्पोर्ट्स फैसिलिटी है, हॉस्टल मेज की सुविधा है, लैब की सुविधा है और कॉलेज में वर्कशॉप बनाई गई है। तो ये सारे स्टूडेंट से रिलेटेड जब पढ़ाई होगी तो वहाँ काफ़ी काम आने वाली है। दोस्तों उसके बाद हम इसके कुछ और इम्पोर्टेंट जो स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से है वो आप देख सकते हो। इसमें जो पहला बिहार स्किल डेवलपमेंट मिशन है ये बहुत काम की चीज़ है। दोस्तों स्किल के बेसिस पर ही आपको बहुत सारे जॉब हैं वो मिलते हैं, आप उस लायक बन सकते हो कि खुद का भी रोज़गार कर सकें। दोस्तों उसके बाद में ये ट्रेनिंग एंटरप्रीन्योरशिप का जो ट्रेनिंग है वो स्कीम यहाँ लागू किया गया है। उसके बाद एन पी टी एल के थ्रू आपको बहुत सारे ऑनलाइन एग्जाम्स और स्पोकन ये सब का जो ट्यूटोरियल है, आपके जो कोर्स से रिलेटेड ट्यूटोरियल है वो सारे अवेलेबल होते हैं। दोस्तों स्पोकन ट्यूटोरियल आई आई बम्बई से, आई I T Bombay से यहाँ ट्रेनिंग स्पोकन ट्यूटोरियल की मिलती है जो आपके अंग्रेजी में काफ़ी हेल्प करते हैं। दोस्तों उसके बाद ऑनलाइन स्वयं का जो कोर्स है वो अवेलेबल है, ये आपको पढ़ाई में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। अगर कॉलेज का प्रोफेसर आपको नहीं भी पढ़ा रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। दोस्तों उसके बाद में आपको हम बता दें कि अगर आप एडमिशन लेने वाले हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ताकि आपको गाइड करने में बहुत ज़्यादा सहूलियत हो अगर ग्रुप में आप रहेंगे तो। दोस्तों मैं आपको सारी एडमिशन से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है एडमिशन से और काउंसलिंग से रिलेटेड, जब तक आपकी एडमिशन नहीं हो जाती तब तक आपको सारी जानकारी मैं देते रहूँगा। दोस्तों उसके बाद में आपकी जो एडमिशन प्रोसेस है उसके बारे में बात करें तो एडमिशन के लिए आपको एग्ज़ाम देना होता है, वो डी सी सी का एग्ज़ाम देना होता है, वो बी सी सी बोर्ड के थ्रू ऑर्गेनाइज होता है। दोस्तों इसकी एलिजिबिलिटी की बात करें तो एलिजिबिलिटी टेंथ पास होना चाहिए फर्स्ट ईयर में एडमिशन के लिए, और आईआईटी और आई सॉरी और आईटीआई और vocational course pass student second year में एडमिशन ले सकते हैं वो डी ई सी एल ई के थ्रू। यानी दो एग्ज़ाम होते हैं, एक डी सी सी और एक डी सी एल ई के थ्रू एडमिशन होता है। दोस्तों इसके बाद हम फ़ी स्ट्रक्चर की बात करें तो मैं आपको डिटेल्स आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ये हमारे सामने फ़ी स्ट्रक्चर है जो Government Polytechnic College Bhagalpur का फ़ी स्ट्रक्चर है।
दोस्तों फ़ी स्ट्रक्चर।
दोस्तों ये ऑफिशियली है और प्रिंसिपल के थ्रू वेरीफाइड है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। आप डेट देख सकते हो, ये तीस नौ दो हज़ार बीस का डेट है और इसी दिन ये जारी हुआ है। तो दोस्तों आपको एनुअली फ़ी स्ट्रक्चर हम नीचे दिखा रहे हैं। दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो सेमेस्टर फ़ी में आपको सबसे पहले आपका एक एडमिशन फ़ी होता है, वो आपको पाँच रुपये पर सेमेस्टर होते हैं। तो जनरल और डिसेबल्ड कोटा या एस सी एस टी और गर्ल्स स्टूडेंट हैं उनको भी पाँच रुपये देने होते हैं, तो वो टोटल दस रुपये होते हैं दोस्तों। और उसके बाद ट्यूशन फ़ी आपको पर पाँच पर मंथ है पाँच रुपये देने होते हैं, यानी टोटल बारह मंथ का साठ रुपये देना होता है। वो दोनों यानी सारे कैटेगरी वाले को उतना ही देना होता है दोस्तों। उसके बाद स्टूडेंट डेवलपमेंट फ़ी है, वो एक साल में एक बार देना होता है, वो एक हज़ार रुपये आपको जितने भी जनरल हो या ओबीसी हो या फिर एस सी एस टी हो या गर्ल्स स्टूडेंट हो, सारे को उतना देना होता है दोस्तों। कॉजन मनी है वो देख सकते हैं आपको वन टाइम फॉर डिप्लोमा, यानी आप अगर डिप्लोमा कर रहे हैं तो एक बार आपको शुरुआती में जब एडमिशन लेते हैं उस टाइम देना होता है, वो आपको दो सौ रुपये देने होते हैं सारे स्टूडेंट को, सारे कैटेगरी के स्टूडेंट, चाहे वो गर्ल्स हो या बॉयज हो। तो दोस्तों उनको दो सौ रुपये देने होते हैं और ये रिफंडेबल है, जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा तो ये आपको रिफंड कर दिया जाएगा दोस्तों। उसके बाद आइडेंटिटी कार्ड की बात करें तो आपको अस्सी रुपये पर सेमेस्टर देने होते हैं, यानी साल में दो सेमेस्टर तो आपको एक सौ साठ रुपये सारे स्टूडेंट को देने होते हैं, सारे कैटेगरी वाले को। उसके बाद में बोर्ड का रजिस्ट्रेशन फ़ी है वो वन टाइम होता है, जब आप एडमिशन लेते हो उसके कुछ दिन बाद आपको रजिस्ट्रेशन कराना होता है, वो पूरे कोर्स के दौरान एक बार होता है, तो आपको वो पाँच पाँच सौ रुपये गर्ल्स और बॉयज़ दोनों को देने होते हैं दोस्तों। उसके बाद आपको जो बोर्ड का एग्जामिनेशन फ़ी है वो एक हज़ार या फिर सात सौ, साढ़े सात सौ रुपये पर सेमेस्टर देने होते हैं। तो दोस्तों जनरल वाले को दो हज़ार रुपये लगते हैं और फिर जो एस सी एस टी वाले को होते हैं या फिर डिसेबल्ड कोटा के हैं और गर्ल्स स्टूडेंट हैं तो उनको पंद्रह सौ रुपये देना होता है दोस्तों। और जो नीचे में स्टूडेंट का जो इंश्योरेंस चार्ज है वो आपको साठ रुपये देने होते हैं, वो आप देख सकते हैं साठ रुपये दोनों यानी कि दोनों बॉयज और गर्ल्स और उसके बाद सारे कैटेगरी के स्टूडेंट हैं तो उनको देने होते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आपको जनरल वाले स्टूडेंट को उन दो उनचालीस सौ नब्बे रुपये टोटल होते हैं और जो एस सी एस टी होते हैं या फिर डिसेबल्ड कोटा के हैं और गर्ल्स स्टूडेंट हैं तो उनको चौंतीस सौ नब्बे रुपये देने होते हैं और जनरल ओबीसी वाले को इतना देना होता है दोस्तों। उसके बाद लिखा गया है serial number four and six are being charged only once during semester one, यानी कि आपको सेमेस्टर वन यानी जब एडमिशन होता है उसके कुछ दिन बाद आपको फी लिए जाते हैं जो रजिस्ट्रेशन का होता है और जो रिफंडेबल फी है वो दोस्तों। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं प्रिंसिपल के थ्रू जो अप्रूव्ड है उसका साइन मोहर किया हुआ है। तो दोस्तों लगभग इतना ही फी स्ट्रक्चर है वो सारे कॉलेज का होता है, जो ट्यूशन फ़ी और कॉलेज फ़ी है दोस्तों। इसके अलावा मेस चार्ज और हॉस्टल चार्ज थोड़े थोड़े सब कॉलेज के डिफरेंट होते हैं, तो एक ऑफिशियली फ़ी उसके बाद इंटर्नशिप और ट्रेनिंग के बारे में बात करें तो आपको देख सकते हैं यहाँ जो इंटर्नशिप और ट्रेनिंग स्टूडेंट को मिलती है वो।
दोस्तों स्ट्रक्चर है।
D R D O, N T P C और इसके बाद आदित्य बिरला, बजाज है, इंडियन ऑयल्स है, प्रिज्म सीमेंट है। तो दोस्तों ये सारे जो कंपनियां हैं, बी एस एन एल है, ये सारी कंपनियां आपको जो इंटर्नशिप है बच्चों को और ट्रेनिंग है वो देने का काम करती है पॉलिटेक्निक कॉलेज में। लगभग सारे पॉलिटेक्निक कॉलेज में यही सारी कंपनियां जाती है। तो दोस्तों उसके बाद में आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें।